आज मैं आपको explain करने वाला हूँ 1988 की मूवी बिग इस मूवी में 13 साल का एक बच्चा चाहता है कि वो बड़ा बन जाए और दूसरे दिन वो बड़ा बन भी जाता है वो directly 30 साल का हो जाता है उसके लाइफ में फिर क्या क्या होता है यह इस मूवी की storyline है टॉम हैंग जैसे बहुत ही अच्छे actors इस मूवी में है मूवी स्टार्ट होती है और हमें हमारे मूवी का lead character दिखता है 13 साल का Josh अपने computer पे game खेल रहा होता है उसे computers में बहुत सारा interest होता है थोड़ी देर बाद वो बाहर खेलने जाता है उसका एक best friend होता है Billy उसके साथ वो खेलता है खेलने के बाद वो hangout कर रहे होते है लड़कियों के बारे में बात कर रहे होते है तब ही Cynthia Josh को देख कर हसती है Billy उसे बोलता है कि तुम उसे अच्छे लगते हो Josh को भी वो पसन आती है तो उसे बहुत ही अच्छा लग रहा होता है फिर वो दोनों घर आ जाते है वो जब घर आते है तो उसके parents उसकी room में उसकी sister को shift कर देते है उसकी एक छोटी सी sister होती है उसकी crib वो वहाँ उसके room में shift कर देते है उसी ही अच्छा नहीं लगता पर इसके against वो कुछ भी नहीं कर पाता फिर next scene में हमें Billy दिखाया गया है Billy के घर में हमेशा जगड़ी चलते रहते है Billy एक अच्छा लड़का होता है जो अपने family को help करता है रात में जब Josh और Billy दोनों सोने को जाते है तो अपने walkie-talkie में वो बात करते है Josh की mother उसे walkie-talkie बन करने को बोलती है Billy और Josh की उस walkie-talkie पर बात होती है और Billy Josh को बोलता है कि Cynthia तुमें भी पसंद करती है वो पहले जिस लड़के को पसंद करती थी उनकी अब fight हो चुकी है तो इसलिए तुम्हारा अब chance है एक्स दिन उनके शेहर में roller coaster आई हुई होती है Josh के parents उसे फिर वहाँ लेकर जाते है वहाँ उसे Cynthia भी दिखती है Cynthia एक ride पर जाने वाली होती है तो Josh भी वहाँ जाना चाता है वो उसके parents से पैसे लेता है और उन्हें जाने के लिए बोलता है वो वहाँ जाकर वहाँ खड़ा हो जाता है Cynthia भी उसे बात करने लग जाती है Cynthia उसे पूछती है कि क्या तुम इस ride पर पहले गए हो तो वो बोलता है कि हाँ मैं यहाँ पहले गया हूँ वो डर रही होती है फिर एक लड़का Cynthia के यहाँ आकर वहाँ खड़ा हो जाता है एक्चल में Cynthia उसके साथ डेट पर आई हुई होती है इस ride के लिए लाइन होती है वहाँ फिर वो Josh को आगे कर देते है Cynthia Josh के साथ नहीं आने वाली होती ride का जो supervisor होता है वो बोलता है कि तुम्हेरे height बहुत ही कम है तुम्हें यह ride नहीं कर सकते उसे बहुती stupid feel होता है फिर वो वहाँ से चला जाता है उसके पास ride के लिए जो पैसे होते है तो इसलिए वो वहाँ घुमता है वहाँ गुम्दे गुम्दे वो एक गेम की मशीन पर आ जाता है ये एक Zoloft मशीन होती है ये जालो नहीं हो रही होती तो Josh उसे धक्का देता है उसमें पैसे डालता है और ये जो गेम होता है उसमें उसे पुछा जाता है कि तुम एक विश मांग सकते हो फिर वो विश करता है कि वो बड़ा बन जाए थोड़ी देर बाद उसे एक कार्ट मिलता है और उस कार्ट में लिखा होता है कि तुमारी विश ग्रांट हो चुकी है इसे ये मशीन बहुत ही अजीब लग रही होती है जब वो देखता है तब उसका प्लग जो होता है वो ओनी नहीं होता फिर वो वहाँ से भाग जाता है बात में हमें एक जोर का तुफान आया होँआ दिखता है जब सुबा होती है तो नीचे से जौश की मदर उसे उठाती है जौश जाकता है और बात्रूम में जाता है बात्रूम में जाकर देखता है तो वो बड़ा हो चुका होता है बात्रूम में जाकर देखता है अपने आईस को फिर से वाश करता है और देखता है पर वो अब सचमूच में बड़ा हो चुका है उसके height बड़ी हो चुकी होती है उसके चाती पर hairs होती है और वो बहुत ही आश्यर चकित हो जाता है वो भाग कर अपनी room में जाता है वो कपड़े पहनने के कोशिश करता है पर उसके अपने old कपड़े अब उससे नहीं आते है वो उसके pan में एक card देखता है उसमें लिखा होता है कि तुम्हारी visa grant हो चुकी है फिर वो अपने father के sweatshirt में घर से निकल जाता है उसके mother को मालूम नहीं होने देता फिर वो उस जगा जाता है जिस जगा वो कल रात था पर अब वहाँ कुछ भी नहीं होता वो फिर जब घर जाता है तो अपनी mother के सामने आता है उसकी mother को लगता है कि कोई उसके घर में अचानक से घुश गया है क्योंकि आप Josh बड़ा हो चुका है तो वो उससे पैचानती Josh उसे समझाने के कोशिश करता है Josh उसे बोलता है कि तुम मुझे कुछ भी पूछ सकती हो मैं Josh के बारे में सब जानता हूँ उसकी mother बहुत ही डर जाती है वो बोलता है कि मेरे बंपर एक बत माग भी है वो अपने पैट निकालता है तो और भी उसकी mother डर जाती है और पुलि फिर जॉष उसे समझाने की कोशिश करता है, वो समझ नहीं रहा होता, जॉष फिर उनका जो private song होता है, वो sing करने लग जाता है, फिर बिली को विश्वास हो जाता है, बिली फिर जॉष के लिए कुछ कपड़े लेकर आता है, उसका जो सामान होता है, वो एक बैग में भरकर वो उसे बोलता है कि अब हमें चलना चाहिए वो हमें फिर बेस्टॉप पे दिखाए गए है बिली उसे अपने पैरेंट्स के कुछ पैसे देता है वो दोनों फिर अब नियू यॉक जाने वाले होते हैं ये जो फेर थी जो उनकी सिटी में आई थी वो अब नियू यॉक में होती है जो एक्चुली नियू यॉक के बाहर रहता है तो ये जो फेर होती है वो नियू यॉक में होने वाली होती है अब जो और बिली नियू यॉक में जाकर इस फेर को ढूडने वाले होते हैं और उस जोलाफ मशीन को वहाँ ढूंडने वाले होते हैं और फिर वो उस जोलाफ मशीन को ढूंड कर सब ठीक करने वाले होते हैं जब वो दोनों न्यूयोक आते हैं तब उन्हें वहाँ का इन्वार्मेंट कुछ अच्छा नहीं लगता उन्हें वहाँ ड्रगिस मिलते है, कुछ प्रोस्टेटूट भी वहाँ मिलती है एक बहुत ही थर्ड क्लास होटेल में बिली और जोज जाते है उनके पास उतने पैसे नहीं होते, तो बिली उससे बोलता है कि तुम्हें यही रहना पड़ेगा यह जो होटेल होता है, इसमें वाइलन्स की आवाज है आती रहती है गन शोट्स, वेगरह सब यहाँ सुनाई देता है बिली वहाँ से जा रहा होता है, तो जोज उससे पुछता है, तो तुम क्या जा रहे हो बिली वहाँ से जाता है क्योंकि उसे 10 बचे के पहले घर जाना होता है वो जॉश को वान करकर जाता है कि तुम अपना खायाल रखो जॉश फिर रो रो कर सो जाता है नेक्स दिन जॉश और बिली ये दोनों एक आर्केल शॉप्स विजिट कर रहे होते है वो बहुत सारे आर्केल शॉप्स विजिट करते है और ढूनते है कि वो जॉलोप मशीन वहाँ है या नहीं फिर उनका प्लान होता है कि वो सीटी के जो भी फेर्स होते है उनकी लिस्ट लेंगे तो इसलिए वो एक ओफिस में जाते है वहाँ कि जो लेडी होती है वो उने बोलती है तो मैं इसके लिए एक फर्म फिल करना होगा वो बोलती है कि वेटिंग पेरेट फोर विक्स का होता है जॉज बहुत ही डर जाता है वो बिली से बोलता है कि मैं इतने फोर विक्स क्या करूंगा बिली उसे बोलता है कि तुम कुछ भी job वगरा कर सकते हो फिर वो दोने एक ice cream पारलर में आते हैं और news paper में देख रहे होते हैं कि काहा jobs वगरा है बिली उसे एक computers का job पताता है जोश को computers के बारे में बहुत कुछ पता होता है तो इसलिए वो ये job कर सकता है यह जो job होता है यह एक toys shop में होता है Macmillan Toys इस company का name होता है Billy जब interview में जाता है तो interview लेने वाला उसे बोलता है कि तुम्हें 4 साल का experience है वो बहुत impressed हो जाता है फिर Billy को वो job मिल जाती है इस interview के scene में ही हमें Susan दिखाई गई है Susan वहां marketing में काम करती है Susan की secretary अच्छे से काम नहीं कर रही होती इसलिए वो उस interviewer के सामने आती है और बोलती है कि तुम्हें मुझे अच्छे सी secretary देनी चाहिए उसके office में एक co-worker को बच्चा होने वाला होता है उसके लिए सब celebration कर रहे होते है पर Susan उसमें भी शामिल नहीं होती जब वो अपने office में आकर बैठती है तो testing के लिए उसे एक doll दी जाती है वो उस dog को भी fake देती है वो उस doll को भी fake देती है वो बहुत ही irritated होती है उसके job से वो थोड़ी भी खुश नहीं होती next scene में हमें दिखाया गया है कि Josh अब computers पे है वो बहुत ही fast काम कर रहा होता है तो उसका coworker उसे बोलता है कि तुमें इतना fast काम नहीं करना चाहिए तुम अगर बहुत ज़्यादा काम करोगे तो हमारी job भी जा सकती है Susan का boyfriend होता है Paul वो भी marketing में होता है Susan on Paul ने एक पूरी toys की line ही create की होती है पर वो line drop हो जाती है क्योंकि उनके sales उतने अच्छे नहीं आ रहे होते Susan परिशान होके Paul से मिलने आती है Paul को उससे इतना ज़्यादा फरक नहीं पढ़ रहा होता next scene में Josh अपनी mother को call करता है अपनी mother को call करकर वो बोलता है कि तुमारा बच्चा ठीक है वो जल से जल घर आ जाएगा उसकी mother डर जाती है और बोलती है कि उसे कुछ भी मत करो अगर तुमने उसे कुछ किया तो तुम तुमारी पुरी जिंदगी पश्टा होगे उसकी mother उसे एक proof मांगती है कि Josh अच्छा है ठीक है फिर Josh उसे पुशता है कि तुम ऐसी कुछ चीज बताओ कि सिर्फ Josh को ही पताओ फिर वो उसे बोलती है कि मैं वो जब छोटा बच्चा था तो उसे एक लोरी सुनाती थी उसका नाम मुझे बताओ फिर Josh उसे सिंग कर कर बताता है उसकी mother रोने लग जाती है नेक सिन में सुजन, पॉल और कमपनी का हेड जो होता है Macmillan वो सब रस्ते से जा रहे होते है सुजन और पॉल उसे सब स्टाटिस्टिक समझा रहे होते है और फिर वो Josh से टकरा जाते है Josh बहुत ही जल्दी में होता है क्योंकि उसे जल से जल काम खतम करना होता है तो उसके बॉस Macmillan उससे बहुत ही इंप्रेस हो जाते है वो पॉल को बोलते है कि हसल जिन्दगी में जरूरी है कमपनी में बहुत ही अच्छा काम करता है और उसे एक पेचेक मिलता है 142 डॉलर्स का ये पेचेक होता है और ये देखकर वो बहुत ही खुश हो जाता है उसके को वर्कर्स को वो कम लग रहा होता है पर इसके लिए फोर्चन होती है फिर वो अपने फ्रेंड के साथ बैंक आता है बैंक में लेडी उसे पुछती है कि तुम्हें ये कैसे चाहिए तो बिली और वो डिसकस करते है और सब एक-एक डॉलर्स में वो सब पैसे लेते है वो बहुत ही खुश होते है और पुरे दीन भर वो मजे करते है राद में सब खा पीकर जॉश बोलता है कि मेरा पैट बहुत ही दुख रहा है उन्होंने बहुत ही एंजॉइ किया होता है राद में अब जॉश का पैट दुखने लग जाता है तो वो अपने फादर को कॉल करता है जॉश फिर सेल्स रिपोर्टर का एक ढोंग लेता है और अपने फादर से पुछता है कि हम एक सर्वे कर रहे है तो अगर आपके बच्चों को रात में कुछ पेट वेगरा दुखे तो आप क्या देंगे उसके फादर उसे मेडिसीन का नाम बताते है जॉश फिर वो लेकर सो जाता है नेक्स दिन जॉश सिटी में घुम रहा होता है तो एक टॉइ की शॉप में जाता है वो सब टॉइस से खेलने लग जाता है वहाव अपने बॉस मिगमिलन से डगरा जाता है वो दोनों एक टॉइ के बारे में बात करते है जॉश तो अंदर से 13 साल का लड़का ही है इसलिए उसे टॉइस के बारे में बहुत अच्छे से पता होता है उसकी इंसाइट बहुत ही एक्क्यूरेट होती है यह उसके बॉश को बहुत ही अच्छा लगता है फिर वो घुमते घुमते उस टॉइ शॉप में एक फ्लोर पिवानो पे आ जाते है जॉश उस पियानो से खेलने लग जाता है और उसे वो पियानो बजाना आच्छा लगता है तो वो उसे बचाने लगता है उसके boss भी उस piano को जानते हैं कैसे play करना है तो वो दोनो एक tune play करते हैं सारे लोग उनके आसपास खड़े हो जाते हैं और वो दोनो एक moment share करते हैं इसन में हमें दिखता है कि Susan और Paul discuss कर रहे होते हैं Paul Susan को बता रहा होता है कि Josh को promotion मिल चुका है पॉल से भी बड़ा office Josh को मिल गया होता है Josh के boss को बहुत ही अच्छी लगती है Josh की insight तो इसलिए उसे promotion मिल जाता है फिर Billy Josh के office में आता है Josh उसे बोलता है कि यहाप बहुत सारे toys है इन toys से मैं खेलता हूँ और सब को बताता हूँ कि मुझे यह कैसे लगे यह उसका job होता है Billy को बहुत ही अच्छा लगता है कि ऐसा भी job कितना अच्छा है नेक सीन में Susan और Paul अपने apartment में होते है और वो discuss कर रहे होते कि यह Josh कहां से आया है Paul बोलता है कि मैंने बहुत जगा ढूंडने की उसे कोशिश की पर मुझे Josh का कोई भी पता नहीं मिला नेक सीन जो है यह एक meeting होती है Macmillan उसके सब employees यहाँ Paul भी होता है Josh भी होती है और Susan भी होता है Paul सब number उन्हें बता रहा होता है वो बोल रहा होता है कि कैसे market growth हुई है वो एक new toy भी try करने वाले होते है यह एक building होती है जो robot में convert हो जाती है Paul meeting खत्ब होने के बाद बोलता है कि कि किसी को कुछ question हो तो वो पूछ सकता है Josh बोलता है कि यह कैसा toy है मुझे यह समझ में नहीं आया Paul को question समझ में नहीं आता तो Josh बोलता है कि यह सिर्फ एक building है जो robot में connect हो जाती है इसे खेलने में मज़ा नहीं आएगा वो बोलता है मज़ा तब आएगा जब robot कुछ चीजों में बदल जाए यानि कि यह robot अगर bug में transform हो गया तो यह बहुत ही अच्छा हो सकता है सबको यह idea बहुत ही अच्छी लगती है Macmillan को भी यह idea पसनाती है Paul यह सब personally लेता है उसका toy reject हो जाता है इसलिए वो बहुत ही hurt हो जाता है Susan से वो यह सब बात करता है फिर Josh और Billy अपने लिए apartment देखते हैं दोनों apartment rain कर लेते हैं और उसमें सब खेलने की चीज़े लेते हैं फिर वो दोनों हमें city में दिखाए गए हैं गेम्स खेल रहे होते हैं बहुत सारी अच्छे चीज़े वो कर रहे होते हैं Josh अपने mother को letter लिखता है वो उस letter में लिखता है कि मैं बहुत मजे कर रहा हूं मैं बहुर भी जाता हूँ, मैं पाक में भी जाता हूँ मैं ठीक हूँ, इस letter में वो लिख रहा होता है next scene में Josh को party में जाना होता है तो Billy और वो suit की shopping में आते जब वो उस shop में आते तो उसके ओनर को हैरान कर देते हैं फिर जॉश को एक बहुत याट-पटाता सूट पसन आता है वो सूट पहन कर ही वो पार्टी में आ जाता है जब वो आता है तब सब उस पर हसने लगते हैं इस पार्टी में सुजन और पॉल होते हैं पॉल हमेशा बिजनेस के बाती करता रहता है इसलिए सूजन उसके डेबल से उठकर चली जाती है फिर वो मैकमिलन से बिजनेस के बात करना चाती है पर मैकमिलन उसे बोलते हैं कि एक पार्टी है तुम्हें drinks लेने चाहिए तुम्हें enjoy करना चाहिए Josh नई नही चीजें सब try कर रहा होता है अलग अलग चीजें वो खा रहा होता है फिर Susan आकर उससे बात करना चाती है हुँ बोलती है कि ये बहुत boring party है हर party में samey बाते सब करते रहते है और हमेशा एक ही बात ही होती रहती है जौश को वहाँ का खाना पसंद नहीं आ रहा होता फिर सुजन उसे बोलती है कि चलो हम अब बाहर जाते है कमपनी के कार में बैठते है सुजन बोल रही होती है कि ओफिस में हम किसी को भी जाननी सकते अच्छे से तुमें उसे जानना होगा तो तुमें डेट पर वेगरा ही जाना पड़ता है जौश पर उसकी बाते वेगरा नहीं सुन रहा होता वो गाड़ी सही खेल रहा होता है गाड़ी की विंडोस को हाथ लगाता है लोक्स वो उपर नीचे करता है फिर वो गाड़ी के रूप से बाहर देखने के लिए खड़ा हो जाता है सुजन को भी उपर बुलाता है वो सुजन को बोलता है कि ये मेरी अपार्मेंट थी सुजन और वो फिर उसके घर आ जाते है Susan उसे बोलती है कि इतनी जल्दी मुझे तुम्हारे साथ नहीं सोना चाहिए Josh को पता नहीं चलता है कि यह क्या बोल रही है और उसे वो अंदर इन्वाइट करता है Susan अंदर आकर जब देखती है तो उसे उसका घर बहुत ही अजिब लगता है वो आट टैमपोलेंग भी होती है उसे देखकर वो एकसेटेड होती है पर वो वो खेलना नहीं चाहती फिर Josh उसे बोलता है कि तुम्हें इस पर चड़ना चाहिए तो इम बहुत ही मज़ाएगा Josh उसके शूस वगरा निकालता है और फिर उसे जम करना सिखाता है फिर वो रात में गेम्स खेलते है जब वो सोने जाते है तो उनका एक प्रॉपर बेड़नी होता Josh आता है और उपर जाकर सो जाता है उनके बीच रात में कुछ भी नहीं होता नेक्स दिन सुजन और पॉल गार में होते पॉल फिर से अपने बीजनेस के इबाते कर रहा होता है तो सुजन फिर गाड़ी से खेलने लग जाती है वो रेडियो चेंज करती है पर पॉल उसे बोलता है कि ऐसे बच्चो जैसा क्यों कर रहे हो सुजन के चेहरे पर स्माइल आ जाती है पॉल को समझ में नहीं आता कि जॉश कैसा है तो इसलिए वो उसे गेम खिलने के लिए इंवाइट करता है पॉल उसे गेम के सब ढम सिखाता है और जब वो खिलने लग जाते है तो जॉश जीदने लग जाता है फिर पॉल चिटिंग करने लग जाता है जॉश और पॉल की फिर लड़ाई हो जाती है पॉल उसे पंच कर देता है जॉश के नाक से खुन आ रहा होता है तो सुजन उसे टेंड कर रही होती है वो उसे बोलती है कि पॉल तुम से डरता है इसलिए वो ऐसा करता है जोश उसे बोलता है कि तुम भी उसके साथ ही काम करती हो उसके जैसा ही तुम काम करती हो पर तुम की इतनी अच्छी हो सुजेन फिर उसे किस करती है रात में जोश उसके बॉस के साथ बेटा हुआ होता है उसके जॉश एक report पर काम कर रहे होते हैं इनकी problem यह होती है कि 13 साल के बच्चे को कैसे वो अपनी toys sell कर पाए वो बोलते है कि 13 साल के लड़के को सिर्फ 13 साल के लड़की चाहिए होती है उसे toys में interest नहीं होता उसे अब realize होता है कि जिस age में वो अब आ चुका है बड़ा हो चुका है तो इस age की ही Susan है इसकी अब वो girlfriend हो सकती है यह इसको realize होता है नेक्स दिन Josh का बड़े होता है तो Billy उसे एक restaurant में लेकर जाता है Billy को पूरा दिन उसके साथ spend करना होता है पर Josh बोलता है कि मुझे कुछ लोगों से मिलना है मैं तुम्हें call करूंगा यह बोलकर Josh वहाँ से चला जाता है फिर Josh Susan के पास आता है Susan के apartment में आकर वो बैठता है पर वो बोर हो रहा होता है इसलिए वो फिर एक fair में जाते है वहाँ वो बहुत ही मज़े करते है रोलर कोस्टर पर जाते है डांस फ्लोर भी होता है वहाँ जाकर वो डांस करते है Susan बोलती है कि मैं तुमारे जैसे आदमी को कभी नहीं मिली मैं जिन भी लोगों को डेट करती हूँ उनके पास शुपाने के लिए बहुत कुछ होता है तुम उससे कुछ भी नहीं चिपाते फिर जॉस उसे किस करता है फिर वो उसे अपने अपार्मेंट मर लेकर आती है और वो दोने इंटिमेट हो जाते है नेक्स दीन जब वो ऑफिस में आता है तो बहुत ही खोश होता है सुजन उसके एक फ्रैंड की डिनर होता है वहाँ भी लेकर आती है सुजन की फ्रैंड की फैमिली होती है उसका एक बच्चा भी होता है और उसे अलजेबरा में प्रालम आ रहा होता है Josh का algebra अच्छा होता है तो उसे help करता है Susan की friend उसे बोलती है कि तुम्हारा boyfriend बहुत ही अच्छा है Next scene में हमें दिखता है कि Billy के पास up list आ चुकी है जो New York में सब fairs है यानि कि अब उसे वो zholop machine मिल जाएगी Next scene में Josh एक book stand पर होता है वहाँ उसे दिखता है कि 13 साल के जो बच्चे होते हैं उन्हें comics में बहुत ही इंट्रेस्ट होता है उसे फिर idea आता है कि अगर हम एक digital comics बना सके तो बहुत ही बढ़िया हो सकता है वो Susan को यह idea समझाता है वो बोलता है कि हम comics में जो characters है उनकी choices हम बच्चो को दे सकते हैं यानि कि बच्चे choices करेंगे और उस तरह से storyline बदल जाएगी हम अलग-अलग disc से बहुत सारे पैसे कमा सकते हैं Susan को भी यह idea अच्छा लगता है Susan को उसकी और Josh की relationship कहा जा रही है यह पता करना होता है तो Josh से पूछती है Josh को यह समझ में नहीं आता तो Susan उससे पूछती है कि मैं तुमारी लिए क्या हूँ Josh फिर उसे playfully मारता है और उसके साथ कुष्टी करने लग जाता है Billy Josh को call करने की कोशिश करता है पर Josh उसके idea में बहुती busy होता है तो Billy उसको call नहीं कर पाता Billy उससे बात नहीं कर पाता वो late night भी काम कर रहे होते है तो Susan उसके बौस से मिलती है उसका बौस उसे बोलता है कि तुम मुझे अब बहुती खुश लग रही हो मैं तुमारे दोनों के लिए happy हूँ यानि कि Josh और उसकी जो जोड़ी होती है वो देखकर उसके बौस को बहुती अच्छा लग रहा होता है फिबिली frustrated होकर Josh को office में आ जाता है वो बोलता है कि मुझे सब list मिल चुकी है तो मैं सिर्फ अब call करना है और तुमें पता चल जाएगा कि तुमारा जोलॉप machine कहा है Josh बोलता है मैं बहुत ही काम में हूँ और उनकी वहाँ fight हो जाती है बिली बोलता है कि मैं तुम से थ्री मन से बढ़ा हूँ और ये बोलकर फिर वो वहाँ से चला जाता है बिली रात में जब घर आता है तो Josh से वो जिस रेडियो फोन से बात करता था उस फोन से एक आवाज आती है वो दोनों नेबर से होते है तो वो देखता है कि Josh की मदर उस रेडियो को देख रही होती है Josh की मदर से वो फिर वो बात करता है जोश की मदर उसे बोलती है कि उसका birthday था मैंने उसके लिए गिफ्ट भी लाया था वो गिफ्ट वो बिली को दिखाती है वो उसे बोलती है कि जब तक जोश नहीं आ जाता तब तक तुमें इसे खेलना है तो तुम खेल सकती हो पर बिली उसे रख देता है और बोलता है कि मैं इसे नहीं रख सकता जोश थोड़े ही दिन में घर वापस आ जाएगा जोश बहुत ही काम करकर रात में ठक जाता है और फिर से अपना वीडियो गेम खेलता है यह वही वीडियो गेम होता है जो हमें वो मूवी के पहले में खेलते होए दिखाता फिर वो फिर से अपने टाउन में जाकर सब विजिट करता है उपने फ्रेंड्स देखता है अपना नेबर होड देखता है और फिर उसे फिर से वापस जाना होता है फिर वो घर आकर सुसेन से बात करता है वो सुजैन को बोलता है कि मुझे घर जाना है मेरी अलग लाइफ है और मुझे वहाँ वापस जाना है सुजैन बोलती है मुझे लगा ही था कि कुछ तो गड़बडे तुम इतने अच्छे हो इनी सकते तुम्हारी फैमिली है और तुम्हें वहाँ जाना है न जोज बोलता है कि मैं 13 साल का एक छोटा बच्चा हूँ सुजैन को लगता है कि ये कपिंट मेट से डर रहा है इसलिए ये सब बोल रहा है वो उसे समझाने की कोशिश करता है वो बोलता है जोलॉप मशीन थी और इसमें मैंने एक वीश की थी इसलिए में छोटा बन गया था सुजैन को ये कुछ भी बिलिव ने होता और वो सोने चली जाती है जब नेक्स दिन वो उटती है तो वो जोज के पॉकिट चेक करती है उससे जोलॉप मशीन से तुमारी वीश ग्रैंट हो गई है एसा जो चीट निकलती है वो वहाँ देखती है वो फिर सब चीजे सोचने लगती है जोश का अपार्मेंट जोश का रहना जोश की सब बाते ये सब वो फिर से रिकॉल करने लग जाती है उसे थोड़ा थोड़ा बिली होने लग जाता है बिली के पास सब फेर्स की लिस्ट होती है और उनके नंबर्स भी होती है जोश की अब meeting हो रही होती है जो comic book का idea होता है वो सबको बता रहा होता है सबको idea पसन आता है पर Paul को वो idea पसन नहीं आता जोश अपना idea बता कर उस meeting से निकल जाता है सुजैन भी उसके पीछे भागती है बिली उसके office के नीचे ही होता है पर जोश एक टैक्सी लेकर आगे चला जाता है उसे उसकी टैक्सी देखती है वो उसे आवाज देने के कोशिश करता है पर वो उसे दे नहीं पाता फिर सुजैन देखती है कि बिली जोश को जानता है तो बिली से बुझती है कि जोश कहा गया है बिली उसे उसका पता देता है फिर वो उस फेर में आती है ये डे होता है तो वो फेर चालू नहीं होती बिली फिर उस मशीन के पास जाता है और अपनी विश पूरी कर लेता है सुजैन फिर वहाँ आती है और उस कार्ट को देखती है जॉश फिर उससे बात करता है और बोलता है कि मेरे पास million reason है कि मैं अपनी old life में वापस चला जाओ पर मुझे रहने के लिए एक ही reason है वो तुम हो और मैं यहाँ नहीं रुख सकता मुझे अपनी old life में फिर से वापस जाना चाहिए वो उसे बोलता है कि तुम भी मेरे साथ आ सकती हो पर वो उसे बोलती है कि मैं पहली बार भी छोटी रेज चुकी हूँ उसे अपना बच्पन अच्छा नहीं लगता वो जॉश से अपनी age पुछती है जॉश बोलता है कि मैं 13 साल का हूँ सुजैन फिर उसे बोलती है कि और 10 साल में हम फिर से मिल सकते हैं अगर डेस्टिने ने चाहा तो हम फिर से एक हो जाएंगे फिर वो उसे अपने घर ड्रॉप कर देती है सुजैन उसे बोलती है कि तुम मुझे याद भी नहीं करोगे जॉश बोलता है कि मैं तुम्हें कभी नहीं बूलूंगा फिर वो गाड़ी से उतरता है अपनी घर की तरफ चलने लग जाता है तभी उसके कपड़े बड़े होने लग जाते है और वो छोटा हो जाता है फिर से वो अपने 13 साल के रूप में वापस आ जाता है वो सुजैन को बाई करता है और घर में चला जाता है घर से हमें आवाज आती है कि उसके मदर उसको देखकर बहुत ही खुश है तो नेक्स दिन जॉश और बिली हमें फिर से एक साथ खेलते हुए दिखते यही यह मूवी खतम हो जाती है